एक old business man अपने लिए एक young wife buy करता है उसे उसके साथ painting बनानी थी तो एक painter को उन्होंने hire किया पर उस painter के साथ ही उसके wife का affair हो जाता है इसके बाद story में बहुत सारे अलग-अलग twist आते है अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे movie to live fever 2017 की एक Hollywood drama romantic movie में देखेंगे अगर आपको वीडियोच रखता है तो प्लीजिस लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie की story हमें मरिया बता रही है इसके बारे में में बाद में पता चलेगा हमारी movie का time था 1600 का और इस story Amsterdam की है उस समय ट्यूलिफ फ्लावर के लिए बहुत सारा demand था बहुत दूर से लोग इन्हें पाई करकर लाते थे और इनकी trading भी हुआ करती थी इनकी value बहुत बढ़ जुकी इस information के बाद हम हमारी main character सोफिया को देखते हैं सोफिया एक orphan थी तो नन के पास church में रहा करती थी एक दिन नन ने सोफिया को एक बहुत ही अमेर businessman को sale कर दिया उसे समझाती है कि अगर तुम यहाँ पर रही तुमारी life आगे heart हो कि और businessman के साथ तुम्हें एक अच्छी life जी स सकती हो सोफिया भी इस बात के लिए मान गई और businessman से शादी कर लेती है यह businessman हमारा और एक main character है इसका नाम था Cornelis Cornelis की age ज़रा ज़ादा थी उसकी first wife के delivery के वक टेथ हो गई थी वो एक बेटा चाहता था इसे वज़े से उसने सोफिया से शादी की थी अब बहुत सारा time गुजर गया पर फिर भी सोफिया pregnant हो नहीं रही थी Cornelis का friend उसे कहता है तुम्हें सोफिया को छोड़ देना चाहिए पर Cornelis के करने के लिए ready नहीं था वो सोफिया के लिए care करने लग गया था उनकी घर पर एक made काम करती थी जिसका नाम है मारिया और मारिया ही हमें इस्टोरी सुना रही है आज कल मारिया खाने में बहुत ही जादा फीश ला रही थी Cornelis से बात notice करता है उसने बुचा क्या तुम्हें फीश वाले से प्यार हो गया है वो सिर्फ मज़ा करा था पर actual में मारिया को फीश वाले से प्यार हो गया था उसका नाम था विलियम रात में विलियम छुपकर मारिया के पास आ जाता और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सोफिया और कॉर्नेलिस कंटिनूसली प्रेगनट होने का ट्राय कर रहे थे पर कुछ भी हो नहीं रहा था ये प्रावलम लेकर फिर सोफिया एक डॉक्टर के पास गये तो सब कुछ उसे बताती है तो डॉक्टर डारेक्ली उसके साथ इंटिमेट होने के लिए रेडी था वो उसे अपने बेड्रूम में लेकर गया फिर सोफिया नहीं रेलाइस किया कि ये करना क्या चाहता है उस पर वो गुश्टा हो गए उसे स्लैप करकर वहाँ से ओ चली जाती है वो हमेशा गौड को प्रेग कर दी थी कि वो जल से जल प्रेगनेंट हो जाए एक दिन कॉर्णेलिस को लगा कि उसे सोफिया के साथ एक पोट्रेट पेंटिंग बनानी चाहिए उनकी सीटी में एक न्यू आर्टिस इमर्ज हो रहा था जिसका नाम था जान जान एक टैलेंटेड और न्यू आर्टिस्ट है उस वज़े से उसके रेट्स बहुत ही कम थे इसका फायदा कॉर्णेलिस उठाना चाहता था जान के फ्रेंड को कॉंटेक करकर कॉर्णेलिस ने उसे कमिशन वर्क पर हायर कर लिया पेंटिंग करने के लिए जान जब सोफिया को फर्स टाइम देखता है जैसे के में पता है इनकी मेंड मारिया का विलियम के साथ अफेर चल रहा है विलियम चाहता था कि वो जल्दी से अमिर बन जाए ताकि मारिया को बहुत अच्छी सी लाइफ दे पाए इनकी सिटी में जल्दी अमिर बनने का एक ही रास्ता था और वो था टूलि फ्लावर की ट्रेडिंग करना यही ट्रेडिंग करना विल्लियम ने start कर दिया एक दिन सोफिया की पेंडिंग बनाती है वक्त जान ने realize कि allegedly कि उससे प्यार करने लग गया है सोफिया को भी यही बात realize हो रही थी उसे रगता है कि यह सब गलत है उसने कौरनली से बात की और कहा कि जान को फायर कर दो उसे कहती है कि जान बहुत ही expensive है और उससे pending मों नहीं बनाना चाहती बाद में वो खुद ही अपना mind change कर लेती है अगली दिन विल्यम मारिया से मिलने के लिए आया उसने जो भी टूली flowers बाई किये थे इसके papers उसे दिखाता है कहता है इससे हम अमीर बनेंगे और यहां से हमेशा के लिए दूर चले जाएंगे मारिया भी यह सब सुनकर बहुत खुश थी एक दिन जान ने सोफिया को टूली flower लाने के लिए कहा उसके हाथ में उसे रख कर उसके बहुत ही beautiful सी painting बनाता है एक दिन बहुत सारा करेज गैदर करकर सोफिया जान के घर पर आई पर जान सोफिया के घर पर आया हुआ था मरिया ने दर्वाजा कोला तो जान उसे कहता है कि मैं उसे later लिखूंगा जब उसने सोफिया को later लिखा तो ये later Cornelis बढ़ता है इस later में लिखा था कि उसोफिया की tulip flower के साथ अपने घर पर painting बनाना चाहता है ये flowers बहुत ही expensive थे तो पहले Cornelis इसे मना कर रहा था पर बात में हो गयता है सुबा जाना और शाम में वापस आ जाना सोफिया flowers लेकर जान के पास आई और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है painting बनाने के बहान है इनका affair start हो गया था एक दिन विल्लियम ने जो tulips बाई किये थे ये वो देखने के लिए आया नन उसे tulips दिखाते हों पाया ने इस बात से मरिया जरा upset हो गई थी Nixon में हम देखते है कि आज शाम का Cornelis और सोफिया का अपने फ्रेंड से मिलने का plan था सोफिया को जान से मिलना था तो इस सवजे से Cornelis के साथ आने के लिए हो मना करती है Cornelis कहता है कि अगर तुम नहीं आओगे तो मैं भी नहीं जाता पर सोफिया ने कहा मेरी तबियत खराब नहीं है पर तुम्हें अपने फ्रेंड से मिलना चाहिए उसे जाने के लिए force करती है पैरलल में हम देखते है कि विलियम अपने टूलिपस को सेल करने के लिए मार्केट में आया और उसे बहुत अच्छी प्राइज मिली अब वो अमिर बन चुका था तो डार्रेकली मारिया से मिलने के लिए मारिया की तरह कपड़े पहने हुए सोफिया जान से मिलने के लिए घर से बाहर नेकलि विलियम को लगा कि वो मारिया ही है उसे आवाज लगाता है पर सोफिया रुकती नहीं विल्लियम ने फिर उसका पीछा किया सोफिया जान से मिली और उसे किस कर रही थी विल्लियम उसे सही दरीगे से देख नहीं पाया उसे लगता है कि मारिया का ही जान के साथ अफेर चल रहा है और इस वज़े से वो बहुत ही heartbroken हो गया intimate होने के बाद जान और सोफिया एक दुसरे से I love you कहते है एक दुसरे की बिना जी नहीं सकते है अपने heartbreak के बाद विल्यम दारू पिने के लिए आया एक sex worker को पता था कि विल्यम के पास बहुत सारे पैसे है उसके पास आती है विल्यम उसे दूर करता है पर उस लड़की ने उसके सारे पैसे चुरा लिये थे ये पता चलने के बाद वो बहुत ही disturb हो गया उस लड़की के ब्रदर के साथ उसकी fight हो जाती है विल्यम अपनी life के सारी important चीज़े आज खो चुका था तो यहाँ से ओ चला जाता है रात में कॉर्नलिस जब घर पर आया तो उसके आने से थोड़े टाइम पहले सोफिया घर पर आई हुई थी वो बाल-बाल उसकी नजरों से बच जाती है विल्यम को जो भी लगा उसके साथ जो भी हुआ इसके बारे में मरिया को कुछ भी पता नहीं था उसे लगता है कि विल्यम ने उसे धोका दिया इस वज़े से बहुत ही डिस्टब हो गई थी सारी बाते उसने सोफिया से कही उसने ये भी कहा कि मैं अब प्रेगनन्ट हूँ ये एक बड़ा प्रॉलम था अगर इसके बारे में कॉर्नेलिस को पता चला तो मारिया को काम से निकाल देगा मारिया अपने फैमिली के पास भी नहीं लोट सकती वो शरम से मर जाना चाहती है सोफिया उसे कहती है तुम्हारे सिक्रेट रखने में तुम्हें हेल्प करूंगी पर अगर कॉर्नेलिस को पता चला तो तुम्हें काम से निकाल देगा मारिया कहती कि तुम्हें मुझे प्रोटेक करना पड़ेगा वरना मैं कॉर्नेलिस को तुम्हारे और जान के बारे में बता दूंगी इस बात से सोफिया डर गई थी इसके बारे में वो जान से बात करती है एक रात कॉर्नेलिस डिस्टब होकर बैठा हुआ था सुफिया बुछती कि क्या हुआ कॉर्नेलिस कहता है शायद गौर्ड्स मुझ पर जरा नाराज है फर्स टाइम जब मेरी वाइफ प्रिग्नन थी तो उसे बहुत तकलीफ हो रही थी मैंने डॉक्टर से कहा था कि अगर मेरी वाइफ या बेटे की बीज में अगर आपको कोई चूज करना होगा तो मेरे बेटे को चूज करना इसी डिसीजन की वज़े से उसकी वाइफ और बेटे की डोनों की डेथ होगे अब कॉर्नेलिस को लगता है कि गॉर्ड उसे पनिश कर रहे है सोफिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आपको बताने नहीं वाली थी पर मैं प्रेगनन्ट हूँ ये सोफिया ने जूट कहा था अभी अभी उसे एक आइड़ा आया है वो मारिया से कहती है कि हम एक नाटक करेंगे मैं प्रेगनन्ट हूँ इस तरीके से सब लोगों को दिखाएंगे जब तुम्हें बेबी होगा तो वो मेरा बेबी है इस तरीके से हम सब लोगों को बताएंगे इससे हमेशा तुम अपने बच्चे के पास रहे पाऊगी और मेरी प्रॉलम भी सौल हो जाएगी ये सब करना डिफिकल्ट था पर फिर भी सोफिया ने डिसाइड कर लिया था पहले जिस बेइमान डॉक्टर के पास हो गई थी उसी को फिर से जूट कहने के लिए हायर वोग कर लेती है वो जूट मूट से सोफिया का चेक अप करने के लिए आता है वो हमेशा कॉर्नलिस को रूम से बाहर निकल देते थे और वो मारिया का चेक अप करता उस डॉक्टर ने कॉर्नलिस को ये भी कहा था तुम्हें इस बार बेटा होने वाला है Cornelis बात से बहुत ही खुश था एक दिन काम करते होग मारिया को उल्टी आके सोफिया भी उसके पीछे-पीछे दुसरे रूम में आ जाती है उन्होंने Cornelis के सामने प्रिटेंड किया जैसे सोफिया कोई उल्टी आ रही है इसी तरीके से उसे हमेशा वो बेवकूब बनाते गए एक दिन सोफिया और जान जब एक साथ थे तो सोफिया उसे कहती है मेरे मरने के बाद ही Cornelis मुझे छोड़ सकता है वो अपने बच्पन के बारे में जश के बारे में बता रही थी यही बताते हुए Tulips Garden के बारे में भी बता देती है जान को इस Tulips के Garden के बारे में नहीं पता था उसे आड़ा आता है कि अगर इस Garden से उसने कुछ Tulips चोड़ी कर लिए तो अमीर बन सकता है और सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है यही चोरी करने के लिए रात में अपने फ्रेंड के साथ पहुचा नने देख लेती है और जो उसे उसे सर पे मार कर बेहोश कर देती है सुबह होश आने के बात जान सारी situation नन को बताता है उसने कहा कि वो सोफिया से बहुत प्यार करता है इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो एक चांच चाता था और इस टूली का बिजनेस करना चाता था नन भी उस पर तरस खाकर यह बिजनेस करने के लिए उसे परमीशन दे देती है उसने कहा कि तुम्हें जो भी कमिशन मिलेगा इससे तुम ट्रेडिंग कर सकते हो जान को इस सब सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया था इस सब बिजनेस के बारे में कुछ नॉलेज आने के पाद जौन को इसमें एक उपरचिनेटी दीखिए इसके बारे में नन से बात करता है सब एक्समेशन सुनने के बाद नन ने भी उसे टूली फ्लावर का सीड सेल करने की परमीशन दे दी थी अगर इसमें वो सकसेस हो गया तो सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है अचानक से मरिया का लेबर स्टार्ट हो गया सोफिया उसे लेकर उपर के रूम में चली जाती है उन्हेंने डॉक्टर को बलाया डॉक्टर कॉर्नलिस को उनके रूम में आने ही नहीं देता थोड़ी देर में नीचे आया Cornelis पूछता है कि क्या सब कुछ ठीक है डॉक्टर ने बूचा कि कुछ पिछले दिनो सूफिया का body temperature ज़्यादा था Cornelis ने कहा कि पिछले दिनों में उसे हाथ ने लगाया क्योंकि डॉक्टर ने उसे बताया था कि प्रेंडनसी के वक्त उसके साथ intimate ना हो ये सारा सोफिया का ही प्लान था थोड़ी दर में मरिया की delivery successful होती है पर डॉक्टर नीचे आकर Cornelis से गये थे तुमारी wife की date हो चुकी है उपर सोफिया ने लेट कर मरने का नाटक किया इस बात से Cornelis को बहुत बुरा लगा वो सोफिया से बहुत प्यार करता था इस बार उसके लिए बेबी नहीं तो सोफिया जादा important थी ये सारी बाते जब वो डॉक्टर को पता रहा था तो इस सब कुछ सोफिया ने सुना था Cornelis उसकी इतनी care करता है और उस पर cheat कर रही है ये सब realize करकर सोफिया को बहुत तकलीफ होती है अब वो इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी ये नाटक हद से बहार चला गया था Cornelis disturb होकर लास्ट टाइम सोफिया को किस करना चाता था पस सब लोग उसे रोक लेते हैं इसके parallel में हम देखते है इस जान tulips की trade करता है उसके पास एक rear spaces थी तो इस वज़े से उसे बहुत बड़ा profit हुआ सोफिया को एक coffin में डाल कर ले जाया जाता है ये सब करने में जान के फ्रेंडी उसे help कर रहे थे Cornelis बहुत ही emotional हो गया था अपनी newborn baby का नाम भी वो सोफिया रखता है मारिया उसे promise करती है मैं आपकी बेटी का अपनी खुद की बेटी की तरह खयाल रखूंगी जान जब trade करकर घर पर आया तो जीन भी लोगों से उसने पहले पैसे लिये थे ये सारे उसके घर पर मोजूद थे जान को trade के पैसे मिलने के पहले टूलीप फ्लावर के सेड को डिलेवर करना पड़ेगा सब लोग उसे बिना पैसो के घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे जान ने फिर अपने फ्रेंड को कहा जाओ और नंस्यो फ्लावर लेकर आओ जॉन का फ्रेंड पियक कर था तो उसने वॉन किया था कि फ्लीज आज कुछ भी मत पीना सुफिया जान के फ्रेंड्स के घर पर पोची तो वो रिलाइस करती है कि उसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है वो इस तरीके से कॉर्नेलिस को धोका नहीं देना जाती है वो फिर से उसके घर जाने लग जाती है जान के फ्रेंड ने नंसे वो फ्लावर ले लिया पर रस्ते से आते वक्त उसने एक आदमी को एक एनिमल को मारते हो देखा उसे बचाने के लिए रूख गया एनिमल को बजाने के लिए सब लोग उसे चेयर करने लग जाते है और वही पर ओ दारू पीने लग गया ऐसे ड्रंक होकर ओ जान के पास वापस आया जान पुछता है कि फ्लावर का है उसका फ्रेंड ड्रंक था और वैसे उसने उस फ्लावर को खा लिया था उसने सब कुछ बरबाद कर दिया सोफिया घर पर पोच्छती है कॉर्नलिस को अपनी बेटी के साथ देखती है उसने रियलाइज किया कि अपनी गल्दी सुधारने के लिए उसे लेट हो चुका है वो अपनी शौल नदी में फेक कर वहाँ से चली जाती है आज विल्यम सीटी में फिरसे वापस आ चुका था यानि मारिया का बॉइफ्रेंड उसके बेटी का फादर वो मारिया से मिलने के लाया मारिया कहती कि तुम कहा गए थे विल्यम ने कहा कि मैं आफरिका में था इस सुनकर मारिया उसे मारने लग जाती है विल्यम ने कहा कि तुमने मुझ पर चीट किया था इसी वज़े से में चला कया मारिया कहती कि जान के साथ मेरा नहीं तो सोफिया का अफेश चल रहा था उसने सारा सच-सच उसे बता दिया एसा बताती हुए कॉर्नेलिस सब को सुन लेता है इससे कॉर्नल इसको शौक लगा और इस पर वो बहुत सोचता है उसने मारिया को एक लेटर लिखा जिसमें लिखा था कि अपने बेटी का तुम अच्छे से खैल रखना वो यहाँ का घर और सारा बिजनेस मारिया और विल्यम के नाम करकर जाता है उसने मारिया से कहा कि लोगों से कहना कि यह बेटी मेरी है तुम्हें कोई भी तंग नहीं करेगा उसकी खुद की फैमिली कम्प्रेट नहीं हो पाए पर वो मारिया और विल्यम की फैमिली कम्प्रेट करकर वहाँ से चला जाता है वो एक new country में फिर से अपनी life newly start करता है जान को जब पता चला कि सोफिया फिर से कॉर्नेलिस के पास चली के तो उसे ढूणने की बहुत कुशिश करता है नदी में सोफिया ने शौल फिका था ये देखकर जान को लगा इसमें डूपकर सोफिया की डेथ हो गई है इसे उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद movie में directly 8 साल पीत गए इतने time में जान एक बहुत ही अच्छा artist बन गया था तो एक दिन नन उसे मिलने के लाई चल्च की वाल पर paint करने का contract उसे वो दे देती है नन ने notice किया कि जान ने सोफिया की बहुत सारी painting बनाई हुए वो हमेशा उसी की याद में painting करता रहता है एक दिन जब जान चर्च में painting कर रहा था तो वही पर उसने सोफिया को notice किया ये दोनों फिर से एक दूसे से मिल गए थे ये सब नन की वज़े से हुआ था कॉर्नेलिस ने भी एक new country में अपनी life को फिर से start किया फिर से शादी की और अब उसे बेटा भी हो गया था मारिया और विल्यम अब business की वज़े से रीच हो चुके थे तो अच्छी life जी रहे थे ये पूरी स्टोरी मारिया अपनी बेटी सोफिया को बता रही थी छोटी सोफिया को भी लगता था कि वो कॉर्नेलिस की बेटी है पर मारिया इस स्टोरी सुना कर उसे सब को चीज़े क्लियर कर देती है कि वो उसकी बेटी है इसी के साथ इस movie की happy ending हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और गमेंट जरूर कर दीजेगा यह बहुत सारी इससे तरीके से मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम विर्षी मिलेंगे और एक निमयों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया